Next topic is electrode potential. देखिए ELECTRODE POTENTIAL जो है इसको बहुत क्लियरली समझना ज़रूरी है, क्योंकि आगे बहुत सारे चीज़ें इस पर डिपेंड होगी कि ELECTRODE POTENTIAL क्या होता है। तो ELECTRODE POTENTIAL के लिए जैसे मान लीजिए हमारे पास एक ये हमने बीकर लिया, ठीक है, और इस बीकर में एक लिया इलेक्ट्रोलाइट, जैसे फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे लिया जिंक सल्फेट, और इसमें हमने जिंक की एक रॉड डिप कर दी। जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन है, सेम मेटल की रॉड होनी चाहिए, ठीक है। तो ये जो रॉड है किसकी है, जिंक की है। अब यहाँ पर मेटल की रॉड यानी कि सॉलिड स्टेट मेटल और मेटल, उसी मेटल का, सेम मेटल का इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है। अब ये जब आप डिप करते हैं तो यहाँ पर मान लीजिए इस तरह की रिएक्शन हुई कि मेटल जो है ये ऑक्सीडाइज हुआ। अब आपने प्लस वन में पढ़ा हुआ है कि ऑक्सीडेशन का मतलब होता है जब कोई एलिमेंट अपने इलेक्ट्रॉन लूज करता है, तो ये बन गया M, M N positive ion plus N electron. जैसे zinc Z N two positive ion plus two electron होता, वैसे यहाँ पे हमने एग्जांपल लिया एम का, मतलब मेटल, कोई सा मेटल हो सकता है। अब ये जो मेटल आयन फॉर्म हुआ, देखिए इससे हुआ क्या कि ये रॉड है, इस रॉड में ये मेटल सॉलिड की फॉर्म में है, इसने इलेक्ट्रॉन लूज किया, एम एन पॉजिटिव आयन, मतलब सॉल्यूशन में आपका आ गया एम एन पॉजिटिव आयन। तो पॉजिटिव आयन ऐसी मेटल टूट टूट के इसमें पॉजिटिव आयन इकट्ठे होते जाएँगे, और जो ये एन इलेक्ट्रॉन है ये कहाँ है, रॉड पे है, रॉड पे डिपॉजिट होते जाएँगे, ठीक है। तो इस तरह से चार्ज का डिफरेंस डेवलप होगा, जैसे मेटल रॉड पर नेगेटिव चार्ज एंड सॉल्यूशन में पॉजिटिव चार्ज, जब इस तरह का चार्ज डिफरेंस डेवलप होता है उसे हम कहते हैं ELECTRODE POTENTIAL कहते हैं, ठीक है। तो अब देखिए ELECTRODE POTENTIAL को आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पर ELECTRODE POTENTIAL का यहाँ मतलब हुआ कि charge difference between the electrode and the electrolyte at equilibrium, between the electrode and the electrolyte at equilibrium. अब यहाँ पर एट इक्विलिब्रियम क्यों कहा गया, वो इसलिए क्यों, क्योंकि इक्विलिब्रियम का मतलब ये है, जैसे मान लीजिए मेटल है, पहले एक चार्ज लूज होगा फिर दो लूज होगा, तो डिफरेंस तो डेवलप होना शुरू हो जाएगा। लेकिन हम मेजर कब करेंगे, तो हम मेजर तब करेंगे जहाँ पर फर्दर आयंस फॉर्म होना बंद हो जाएँगे, तो उससे क्या होगा, आपको एग्जैक्ट पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा। अब यहाँ पर क्योंकि ऑक्सीडेशन हो रही है, ऑक्सीडेशन हमने पढ़ी हुई प्लस में, oxidation means loss of electron, तो ड्यू टू ऑक्सीडेशन ये पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप हो रहा है, इसलिए इस पोटेंशियल डिफरेंस को हम कहते हैं ऑक्सीडेशन potential, oxidation potential, ये है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ठीक है। तो इस तरह से ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को आप डिफाइन कर सकते हैं। दोबारा सुनिए, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, यहाँ पे हम ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की बात कर रहे हैं। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या हुआ? Charge difference between the electrode and the electrolyte at equilibrium is known as electrode potential. ऐसे ही दूसरा एग्जांपल देखिए, जैसे मान लो हमारे पास एक, दोबारा से हमने यहाँ बीकर लिया, इसमें रॉड डिप की, हमारे पास स्टील क्या है, इलेक्ट्रोलाइट है, सेम इलेक्ट्रोलाइट, जैसे यहाँ पे मान ली हम, अ, दोबारा से Z N S O four ले लें और ये जिंक की रॉड है, ठीक है, वही सेम मेटल की रॉड, मेटल का इलेक्ट्रोड। लेकिन यहाँ पर मान लो मेटल इलेक्ट्रॉन लूज ना करे, मेटल इलेक्ट्रॉन लूज ना करे, मेटल इलेक्ट्रॉन गेन करे, तो हमारे पास जो ये सॉल्यूशन है उसमें जो जिंक आयन है, यानी कि जो यहाँ पे एम एन पॉजिटिव आयन की फॉर्म में है, ये एन इलेक्ट्रॉन गेन करे। गेन कहाँ से किया इलेक्ट्रॉन? इलेक्ट्रॉन गेन किया फ्रॉम रॉड, तो ये क्या बन गया आपका, मेटल सॉलिड फॉर्म हो गया। अब यहाँ पर हुई क्या मेटल पे, यहाँ पे मेटल पे हुई रिडक्शन, रिडक्शन हुई मेटल पर, रिडक्शन हुई। क्यों? क्योंकि मेटल ने इलेक्ट्रॉन गेन किया। तो इससे क्या हुआ देखिए, क्योंकि मेटल इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो इस पर चार्ज डेवलप होगा पॉजिटिव, और सॉल्यूशन में ये हमारे पास सल्फेट आयन बच जाएँगे, तो यहाँ पे चार्ज क्या डेवलप होगा, नेगेटिव डेवलप होगा। अगेन चार्ज का डिफरेंस डेवलप हुआ, तो इस तरह के चार्ज डिफरेंस को हम क्या कहते हैं, रिडक्शन पोटेंशियल कहते हैं। रिडक्शन पोटेंशियल, ठीक है, ये हो गया आपका रिडक्शन पोटेंशियल। तो oxidation potential means potential develop by the loss of electron, reduction potential, potential develop by the gain of electron. और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का सिंपल सा मतलब है charge difference between the electrode and the electrolyte, इसे कहते हैं इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहते हैं। अब देखिए इलेक्ट्रोड यहाँ पर जो मेटल हमने यहाँ पर लिया है, मेटल यहाँ पे दो तरीके के मेटल्स हैं, एक या तो मेटल इलेक्ट्रॉन गेन करेगा या मेटल इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। बट बहुत सारे ऐसे मेटल्स हैं जो ना तो इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं ना गेन करते हैं, मीन्स हम उन्हें इनर्ट कहते हैं। उनके जो इलेक्ट्रोड्स होते हैं वो इनर्ट इलेक्ट्रोड कहलाते हैं। जैसे आपका हो गया प्लैटिनम है, ग्रेफाइट है, इस तरह के बहुत सारे इनर्ट इलेक्ट्रोड भी यूज होते हैं। Next point is factor affecting electrode potential. अभी हमने बात की इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है। अब ये जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, what are the factors which affect the values of electrode potential. इसमें फर्स्ट है, first factor is nature of metal and its ion. अब किस तरह से nature of metal and its ion affect कर सकते हैं? जैसे मान ली हमारे पास एक मेटल है जिंक, इसने इलेक्ट्रॉन लूज किया, फॉर्म किया Z N two positive ion plus two electron. दूसरा एक मेटल हमारे पास है आयरन एफ ई, इसने इलेक्ट्रॉन लूज किया, टू इलेक्ट्रॉन, फॉर्म किया F E two positive ion. तो अब क्या दोनों का ELECTRODE POTENTIAL यानी कि जो ई की वैल्यू है वो सेम होगी? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि हर मेटल में इलेक्ट्रॉन लूज करने की टेंडेंसी डिफरेंट होती है, attraction electron toward nucleus different force से अटैच होता है, इस वजह से हर किसी की ELECTRODE POTENTIAL की वैल्यू डिफर करती है। इवन अगर आप आयरन की ही बात करें, आयरन में F E, F E three positive ion plus three electron. अब देखिए यहाँ पर आयरन का नेचर फर्स्ट चेंज हो गया आयंस का, इस पे एफ ई टू पॉजिटिव है, इस पे एफ ई थ्री पॉजिटिव है, तो इस केस में ELECTRODE POTENTIAL की वैल्यू डिफरेंट होगी, इस केस में ELECTRODE POTENTIAL की वैल्यू डिफर कर जाएगी। तो nature of metal and its ion, इस पर ELECTRODE POTENTIAL की वैल्यू डिपेंड करती है। ये है one factor which affect the value of electrode.